नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। काली मिर्च का प्रयोग जीवन की हर मुश्किलों से बाहर निकालता है, खासकर शत्रु विरोधियों को शांत कर देता है। कभी-कभी तो इतने ज़्यादा वो परेशान करते हैं कि आप हार जाते हैं। अब ऐसे में क्या करें कि सब कुछ बेहतर हो जाए, क्या करें कि सब कुछ ठीक हो जाए। आज हम काली मिर्च की बात करेंगे। देखिए, काली मिर्च अगर हम jyotish की माने तो इससे बहुत सारे प्रयोग किए जाते हैं, टोटके किए जाते हैं। बहुत सिंपल सी चीज़ है, आपके किचन में होगी और अगर भोजन में इसका प्रयोग करें तो आपका स्वास्थ्य भी अच्छा रहता है, नकारात्मक शक्तियां दूर रहती हैं, घर में शुभ और अच्छे वातावरण का प्रवेश होता है, भाग्य को बदल कर रख देता है ये काली मिर्च। मान्यता है अगर आपके ऊपर शनिदेव की साढ़े साती ढैया परेशान ज़्यादा करे आपको, तब शनिवार के दिन काले कपड़े में थोड़ा सा काली मिर्च और थोड़े से सिक्के अगर काले धागे के सहारे बांधकर किसी को दान कर दें या पीपल के नीचे रख दें या किसी मंदिर के सीढ़ी पे रख दें तो शनिदेव के प्रकोप से मुक्ति मिलती है। तो ये तो सिंपल सा प्रयोग है, इसको आप कर सकते हैं। रोजी रोजगार की समस्या भी दूर होगी और जीवन के बहुत सारी परेशानियों से बाहर निकल आएंगे। कई बार क्या होता है, आप दिन ब दिन उलझते चले जाते हैं किसी न किसी चीज़ में, कभी बीमारियां परेशान कर रही, कभी धन की समस्या है, कभी पारिवारिक टेंशन है, बहुत तरह की जीवन में टेंशन होते हैं। एक को आप ऐसे ऐसे टेंशन होते हैं कि आप सोच भी नहीं सकते। अब ऐसे में आप मान लेते हैं आपके पास बहुत सारी टेंशन है, आप परेशान हैं, क्या करेंगे? बहुत सिंपल काम करना है। शनिवार के शाम काली मिर्च के पांच दाने ले लें। अब उनको आप अपने सर से सात बार वार लें, अपने घर में ही यह काम कर लें। अब इसको किसी चीज़ में रखकर कागज़ वगैरह में आप किसी भी ऐसे स्थान पर खड़े हो जाएं, अगर चौराहा है आपके आसपास तो वहाँ चले जाएं, या ऐसे स्थान पे चले जाएं जहाँ पे लोग टोके नहीं, देखे नहीं, ज़्यादा सुनसान स्थान पे मत जाइएगा। अब आपका फेस पूरब दिशा में होगा, वहीं पर खड़े हो जाइए। एक एक करके चार काली मिर्च चारों दिशाओं में फेंक दें। जो पांचवा बच गया है उसको ऊपर आसमान की तरफ फेंके और वापस आ जाए, पीछे मुड़कर मत देखिएगा। आकस्मिक धन लाभ के योग बनेंगे, जीवन के बहुत सारे परेशानियों से आप बाहर निकल आएंगे। आज हम shatruMukti के लिए एक छोटा सा प्रयोग आपको बताएंगे, बहुत सिंपल है। देखिए, काली मिर्च आपको लेने हैं सात, याद रखिए सात काली मिर्च। अगर शत्रु ज़्यादा परेशान करे, अपने हों पराए हों, कोई भी हो, शत्रु शत्रु है, एक है हजार है, सबका नाम लीजिएगा।
तो आपको सात काली मिर्च लेना है। आप चाहें तो ग्यारह भी ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अब इसको आप किसी भारी वस्तु से दबाकर उसको हल्का सा कूच दें। पाउडर वाला जो मार्केट में मिलता है उसको मत लीजिएगा, उसमें बहुत कुछ मसाला मिक्स रहता है तो उसको नहीं लेकर आप साबुत काली मिर्च लेकर ही किसी भारी वस्तु से दबाकर उसको हल्का सा दरदरा कर लें या पीस लें। अब इसको गाय के कच्चे दूध में मिलाकर किसी भी शनिवार या सोमवार के दिन जाकर शिवलिंग पर अर्पित कर दें। भगवान से प्रार्थना करें कि शत्रुओं से मुक्ति दिलाइए। यकीन मानिए, शत्रु शांत हो जाएँगे। तीन शनिवार या तीन सोमवार लगातार कीजिएगा। बहुत सिंपल है। याद रखिए, गाय का कच्चा दूध लेना है और काली मिर्च। तो ये प्रयोग जब आप कीजिएगा तो लगातार नमः शिवाय का जप करते रहिएगा और बातचीत मत कीजिएगा प्रयोग करने के इसमें। आप मंदिर में भी जाकर कर सकते हैं, घर में भी कर सकते हैं, लेकिन अगर मंदिर में करें तो ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि वहाँ पर की गई प्रार्थना कभी भी अस्वीकार नहीं होती, वो स्वीकार हो ही जाती है। अब कई बार चूँकि ये प्रयोग बहुत सिंपल है, अब होता क्या है, आपके पास गाय का दूध नहीं मिल रहा है, मान लेते हैं नहीं है, आपको खरीद के लाना होगा, आपको घर में प्रयोग करना है, आप जल्दी में हैं, सुबह सुबह बहुत जगह दूध भी नहीं देते, दूध वाला लेट से देते हैं, क्या करेंगे तब? तब अगर आपको लगे कि नकारात्मक ऊर्जाएँ बढ़ गई है, जीवन में टेंशन बढ़ गई है, परेशानियाँ बढ़ गई है, तब एक सिंपल सा प्रयोग करें। बहुत सिंपल है, आपके उलझनों को दूर करेगा, शत्रुओं को शांत रखेगा। आपके जीवन में अगर कहीं कोई रास्ता नहीं मिल रहा है, आप दिशा भटक गए हैं या फिर आप लगता है लक्ष्यहीन हो गए हैं, चाहकर भी आप कुछ नहीं कर पा रहे, तब एक सिंपल सा काम कीजिएगा। आपको चाहिए होगा थोड़ा एक कागज, और वो अगर भोजपत्र हो तो और अच्छा है। अगर आपके पास भोजपत्र मिल जाता है तो उससे अच्छा कुछ हो ही नहीं सकता। अब इस भोजपत्र पर या नहीं है तो सफ़ेद कागज़ ले लें, जिसमें मैथ बनाया जाता है ना, जिसमें लाइन नहीं होती खींची भी, वही वाला लीजिएगा। अब इस पर काजल से या कालिक के सहारे शत्रु का नाम लिखिए। अब लिखने के बाद थोड़ा सा शहद उसके ऊपर लगा दें, जहाँ पे शत्रु का नाम लिखा है ना उसके ऊपर। इसके बाद काली मिर्च के सात दाने रख दें। अब इस कागज़ को जैसे मर्जी वैसे जला दें, चाहे तो कागज़ को जला दें या किसी आग में डाल दें, जलती हुई आग में। ये प्रयोग आपके शत्रुओं को आपके लिए, आपके जीवन से हमेशा के लिए दूर कर देगा। जब आपने शहद लगाया ना तो इसका मतलब है उसी समय सब खत्म, आपके बारे में कुछ वो गलत सोच भी नहीं पाएगा, एकदम से शांत। बहुत सिंपल है, लेकिन प्रयोग अद्भुत है। तो शत्रुओं से मुक्ति पाने के लिए ये प्रयोग अद्भुत है और इसका प्रभाव बहुत ज़्यादा होता है। अब हम आते हैं Shiv जी के शरण में। कई बार क्या होता है, ऐसे लोग शत्रु होते हैं जिनको आप ना छोड़ सकते हैं ना पकड़ के रख सकते हैं, आप फंस चुके हैं। अब यहाँ पर जब ज़्यादा परेशानी हो जाए तब एक सिंपल सा काम करें। आपको चाहिए होगा पाँच काली मिर्च के दाने और गाय का घी। अब घी में थोड़ा सा घी पिघला लें। इसमें पाँच काली मिर्च के दाने ले लें, साबुत लेना है। किसी डब्बे में, बर्तन में लेकर जाएं Shiv जी के मंदिर, घर में भी कर सकते हैं, बाद में इसको उठाकर कहीं मिट्टी में दबा दीजिएगा। अब शिवलिंग पर इस घी में जो मिक्स किया है आपने काली मिर्च, उसको अर्पित कर दें। भगवान से प्रार्थना करें, आपके जीवन की मुश्किलें शांत हो जाएगी, मुश्किलें दूर हो जाएगी। शत्रु विरोधी चाह कर भी आपका बाल भी बांका नहीं कर पाएंगे। जब आप काली मिर्च और घी शिवलिंग पर अर्पित करेगा तो अपनी कामना कहिएगा, बोल बोल कर, मन में नहीं। मन की बहुत सारी बातें होती है, अच्छी बुरी, डर भय, लेकिन हर बात पूरी होने लगी तब तो हो गई। इसलिए जो भी आपकी कामना है वो बोलिए। इसके बाद जब आप अर्पित कर ले, फिर एक लोटा जल अर्पित कर दीजिएगा। तब काली मिर्च का एक प्रयोग आपके जीवन की हर मुश्किलों से आपको बाहर निकालेगा। देखिए, एक घर में एक नियम बना लें, जब भी आप दिया बाती करते हैं शाम के वक्त, याद रखिए शाम के वक्त, तब दीपक में एक काली मिर्च का दाना डालकर और फिर जलाएं। कई बार क्या होता है ना, नौकरी व्यापार आपकी अच्छी चलती ही नहीं, आप कोई भी काम करने जाते हैं उसमें असफलता मिलती है। आप कोई डील फाइनल करने जा रहे हैं, मन में डर है। आप बच्चों का विवाह संबंधी बातें करने जा रहे हैं, ज़मीन जायदाद संबंधी बातें करने जा रहे हैं, आप सोचते हैं कि उसमें सफलता मिले, तब क्या करेंगे? देखिए, सबसे पहली बात, मुसीबत आने का एक प्रमुख कारण है आपके घर पर, घर के छत पर कबूतर के आने से। काम के लिए अपने घर से निकलते हैं तो घर से निकलने के पहले अपने घर के चौखट पर एक काली मिर्च के दाने रख दें और उसको, उसके ऊपर जूते से, चप्पल से उसको तोड़ें और उसको थोड़ा सा आगे की ओर ठेल दें, खिसका दें और फिर आप आगे, आगे निकल जाए, पीछे मुड़कर मत देखिएगा। आप जो भी कार्य के लिए निकले हैं ना, उसमें सफलता मिलेगी।
एक खास बात, हम आगे बढ़े उसके पहले देखिए, कई बार क्या होता है, आपके बच्चे हैं, टीनेज के हैं, बाहर जाते हैं, इधर उधर घूमते हैं, कभी उनको अंदर से अच्छा फीलिंग नहीं आता, कहते हैं मन उदास सा लग रहा है, तब दो दाने काली मिर्च उनको दे दें, बोलें कि दांत से चबाएं और उसके बाद थूक दें। अगर किसी भी तरह का कोई नज़र दोष होगा किसी।
लेकिन उसके पहले एक और बात देखिए, शनिवार के दिन सिर्फ शनिदेव की पूजा करने से आपको पूरा फल नहीं मिलेगा, क्योंकि उनकी पूजा करने के बाद हनुमान जी की पूजा जरूर करें, क्योंकि हनुमान जी शनिदेव के सबसे प्रिय हैं। और अगर व्यक्ति शनिवार के दिन हनुमान जी की पूजा करे तो शनिदेव की कृपा बरसती है। तो आज हम बात कर रहे हैं काली मिर्च की। अगर जीवन में ज़्यादा कष्ट हो जाए, शनिदेव की बुरी दृष्टि हो, परेशानी बढ़ गई हो, तब एक छोटा सा प्रयोग करना है आपको। आप अपने घर में जो घर का सबसे अंधेरा कोना है, उस कोने में शाम के वक्त एक सरसों के तेल का दिया जलाएं और उसमें दो दाने काली मिर्च के डाल दें। बाती के पास ही रखिएगा ताकि वो संभव हो तो वो दाने भी जल जाए। आपके घर का हर दोष, हर नकारात्मक ऊर्जा शांत हो जाएगा। यहाँ तक कि rahu ketu shani जो बिगड़ा हुआ है वो पूरे परिवार को सुरक्षा कवच देने लगा।
तो हम आपसे विदा लेते हैं। जानकारी अच्छी लगे तब लाइक कर सब्सक्राइब करें, अपनों से शेयर करें और कमेंट में हर हर महादेव जरूर लिखें।